अक्सर क्रिकेटर अपने प्रदर्शन का श्रेय टीम में जगह पक्की होने को देते हैं, लेकिन Hanuma Vihari अपने हर टेस्ट को आखिरी टेस्ट समझकर खेलते हैं ताकि आत्ममुग्धता से बच सके। आंध्र प्रदेश के इस 25 साल के बल्लेबाज ने वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट श्रृंखला में 2-0 से मिली जीत में 291 रन बनाकर रोहित शर्मा की जगह अंतिम एकादश में उन्हें उतारने के टीम प्रबंधन के फैसले को सही साबित कर दिया। विहारी ने एक इंटरव्यू में कहा, बेशक मैं अपने प्रदर्शन से खुश हूँ, लेकिन मैं स्पष्ट सोच के साथ इस दौरे पर गया था। मैंने मैच दर मैच रणनीति बनाई और हर मैच को अपने आखिरी मैच की तरह खेला। इससे मुझे इस सोच के साथ उतरने में मदद मिली कि मेरे पास खोने के लिए कुछ नहीं है। कप्तान Virat Kohli ने हाल ही में कहा था कि विहारी बल्लेबाजी करता है तो ड्रेसिंग रूम में सुकून का माहौल रहता है। उन्होंने विहारी को वेस्टइंडीज दौरे की खोज भी बताया। इस पर विहारी ने कहा, यदि चेंज रूम में सबको आप पर इतना भरोसा है तो और क्या चाहिए। ये सबसे बढ़िया तारीफ है और खुद कप्तान ने की है तो मुझे और क्या चाहिए। हैदराबाद के रहने वाले विहारी की बल्लेबाजी की शैली उनके शहर के स्टाइलिश बल्लेबाजों VVS Lakshman और मोहम्मद अजरुद्दीन से जुदा है। सिर्फ 12 साल की उम्र में अपने पिता को खोने वाले विहारी ने कहा, मैं जब 12 साल का था और मेरी बहन 14 साल की, तब मेरे पिता का देहांत हो गया। मेरी माँ विजयलक्ष्मी गृहिणी है। वो काफी कठिन दिन थे। मेरी माँ ने पिता की पेंशन पर मेरा घर चलाया। उन्होंने मुझे अपने सपने पूरे करने की सहूलियत दी और कभी हमें महसूस नहीं होने दिया कि हम अभाव में हैं। मुझे आज भी समझ में नहीं आता कि उन्होंने ये सब कैसे किया। अब मैंने हैदराबाद में अपना घर बना लिया है। मैं अपनी माँ को आराम देना चाहता हूँ। Hanuma Vihari जैसे महान खिलाड़ी पर आप भी अपनी राय रखिए। साथ ही आपके अपने चैनल Headlines Sports को सब्सक्राइब कीजिए।